स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज की हम अपनी ट्वेंटी नाइन्थ वीडियो Vocab की स्टार्ट करते हैं और इससे पहले आपने 28 वीडियोस नहीं देखी हैं Vocab की, तो जाकर देख लीजिए। एक अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है वोकैबुलरी के नाम से। हर वीडियो के अंदर हम पाँच वर्ड्स करते आ रहे हैं, अब तक बहुत सारे वर्ड्स हो भी चुके हैं, आप इंटू कर लीजिए और आज को मिला के और देख लीजिए। ओके, हम Vocab कर कैसे रहे हैं, विद की या फिर कहीं विद Trick के साथ, ताकि हमें ये शब्द याद रहने में आसानी हो। ओके, बिना टाइम गवाए आज का जो पहला वर्ड है वो हम देख लेते हैं। पहला जो वर्ड है वो है हम्बग। हम्बग, क्लियर। हम्बग का मतलब होता है धोखेबाज, धोखा, ठीक है। हम्बग का मतलब होता है धोखेबाज या फिर धोखा। और हम, हम इसको याद कैसे करेंगे जरा देखो। हम्बग को मैं देखना, हम इसको हम अलग कर लेते हैं और बग को हम अलग लेते हैं। बग को हम बना लेते हैं बगल, बग को हमने बना लिया बगल, और हमको कर लिया, अ, हमको बना लिया हमने हमारे, हमारे बगल। हम्बग को हमने कर लिया हमारे बगल। हम्बग का जिसका मतलब होता है धोखा, धो-, धोखेबाज या फिर धोखा। और हमने इसको याद कैसे करना है, हमारे बगल। ओके, एग्जाम्पल से समझते हैं इसको। हमारे, हमारे बगल, हमारे बगल में, अरे यार दो बार लिख दिया, हमारे बगल में सारे, सारे धोखेबाज हैं, हमारे बगल में सारे धोखेबाज हैं। तो हमारे बगल में आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर क्या आ गई, की आ गई, और धोखेबाज यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। <laughs> अब ऐसा नहीं है कि सर हमारे बगल में तो नहीं रहते, बट ये याद करने के लिए कहीं आप अप्लाई करने लग जाओ या फिर इसको मारने समझने लग गए कि यार हमारे बगल में रहते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ सारी बातें जो काल्पनिक है ताकि आपको ये शब्द जो है वो याद हो जाए। हम्बग, हम्बग का मतलब होता है धोखेबाज, और हमने कैसे किया इसको, हमारे बगल में। क्लियर। ओके, सेकंड वर्ड की तरफ चलते हैं। सेकंड जो वर्ड है वो beguile. Beguile, clear. Okay, beguile का मतलब होता है धोखा देना, ठगना। आज तो समझो आज सबको धोखा ही देंगे, <laughs> मतलब दो वर्ड तो धोखे धोखे के ऊपर आ गए। बिगाइल, बिगाइल जिसका मतलब होता है धोखे, धोखा देना या फिर ठगना। और हम इसको याद कैसे करेंगे, देखो बिगाइल यानी बिगाइल यानी बोले तो बगल, सेम टू सेम ऊपर वाले से लेंगे इसको। ऊपर वाले का तो हमने हमारे बगल से किया था, <laughs> इसको हम सिर्फ बगल से करेंगे। क्लियर। आज जरा एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझते हैं। बगल में, बगल में रहने वाले, बगल में रहने वालों, बगल में रहने वालों से, रहने वालों से सावधान रहो, क्योंकि सारे ठग हैं, सारे ठग हैं। कहोगे कि इस क्या बात कर रहे हो सर, ऊपर बोल रहे हो कि हमारे बगल में धोखेबाज है, अब आप कह रहे हो कि बगल में ठग भी है, मतलब हर जगह यही रह रहा है क्या, किसी भी साइड सेफ नहीं है क्या? <laughs> अरे ये सिर्फ याद करने के पर्पज पे, कहीं कहोगे यार ऐसा वैसा कुछ नहीं होता सर, ये सिर्फ बातें काल्पनिक है ताकि आप लोगों को ये सारी चीज़ें याद हो जाएं आसानी से। क्लियर। बिगाइल, बिगाइल जिसका मतलब होता है धोखा देना या फिर ठगना, और हमने इसको कैसे किया है, बगल से। क्लियर। बगल में सावधान रहो भैया क्योंकि ठग बैठे हैं। क्लियर। ओके, सेकंड वर्ड के बाद हम थर्ड वर्ड की तरफ चलते हैं, जिस जो है अपराइट। अप राइट, अपराइट, ये बड़ी बात है। अपराइट, अपराइट का मतलब होता है ईमानदार। और हम इस वर्ड को याद कैसे करेंगे जरा देखो, अप राइट, देखो राइट को तो राइट ले लेते हैं, राइट जो होता है ना यहाँ पर राइट, राइट का मतलब होता है सही, इसको तो हमने ऐसे ही ले लिया, क्लियर। और अप को कर लिया हमने आप, और इस राइट का मतलब होता है सही होना, सही होना, ठीक है। अप, आप, राइट, एग्जाम्पल के थ्रू समझो जरा क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं मैं। आप राइट हो, आप राइट हो, आप राइट हो मतलब, मतलब ईमानदार हो, मतलब ईमानदार हो, क्योंकि ईमानदार लोग ही तो राइट होंगे, सही होंगे। क्लियर हुआ? तो आप राइट यहां पर क्या आ गया, किया गया, और ईमानदार यहां पर आप देखेंगे तो मीनिंग आ गया अपराइट, जिसका मतलब होता है ईमानदार, और हमने इसको कैसे किया है, आप राइट से। क्लियर। ओके, थर्ड वर्ड के बाद आते हैं हमारे फोर्थ वर्ड की तरफ। फोर्थ जो है हैरेंग, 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 हैरेंग का मतलब होता है उग्र भाषण देना, उग्र भाषण देना। क्लियर। और इस हैरेंग को हम याद करने वाले हैं हरा रंग, हरा रंग। क्लियर। क्योंकि हैरंग जो है देखो रंग रंग तो आ ही रहा है, तो रंग तो हमने ले लिया, हैर, हैर का मतलब हरा कर लिया हमने। क्लियर। हैरंग को हमने याद, इसका मतलब होता है उग्र भाषण देना, और हमने इसको याद कैसे करना है, हरा रंग से। क्लियर। एक बार जरा एग्जाम्पल के थ्रू समझो इसको। हरा रंग की साड़ी पहनकर या हरे रंग की साड़ी पहनकर, हरे रंग की साड़ी पहनकर या हरे रंग की कुछ भी कर लो यार, साड़ी पहनकर, पहनकर सोनिया गांधी, सोनिया गांधी, सोनिया गांधी उग्र भाषण, उग्र भाषण, उग्र भाषण दे रही हैं, दे रही हैं। देखो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से यहाँ पर किसी का कुछ भी लेना देना नहीं है, सिर्फ ये वर्ड्स याद करने के पर्पस पे बार बार मुझे ये डिस्क्लेमर डालना पड़ता है, क्योंकि क्या होता है ना कि आजकल कुछ ज़्यादा ही हो जाता है कि हाँ इसको क्यों कह दिया, उसको क्यों कह दिया। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ याद करने के पर्पस पे ये तो हरा रंग यहाँ पर आप देखेंगे तो की आ गया, और यहाँ पर उग्र भाषण देना, यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया, हैरंग, हैरंग जिसका मतलब होता है उग्र भाषण देना। क्लियर। ये तो था फोर्थ वर्ड। अब चलते हैं इस वीडियो के लास्ट वर्ड की तरफ जो है पैंट, पैंट, ये पहनने वाली पैंट नहीं है भैया, समझ रहे हो? इसका मतलब होता है तीव्र इच्छा होना, हाँफना, थकना, ठीक है, पैंट। और इसको याद कैसे करेंगे? पैंट से ही याद करने वाले हम इसको, पैंट से ही हम याद करने वाले हैं। क्लियर? पैंट, इसको हम पैंट से याद करें, मतलब प्रोनाउंसिएशन दोनों की सेम है। पैंट जो ये पहनने वाली, ये पहनने वाली पैंट है, और इस पैंट का मतलब होता है, पैंट का मतलब होता है तीव्र इच्छा होना या हाँफना। एक बार एग्जाम्पल के थ्रू समझो। आजकल, आजकल पैंट, पैंट पहनने, पैंट पहनने की सबकी, पैंट पहनने की, अरे यार ये फिर अटक रहा है, पैंट पहनने की सबकी तीव्र, तीव्र इच्छा हो गई है, मतलब सबको, अरे इच्छा हो गई है, यानी सबको ही पैंट पहननी है, तो पैंट यहाँ पर किया गया और तीव्र इच्छा होना यहाँ पर इसकी मीनिंग भी आ गया। क्लियर हुआ? ये तो था आज का लास्ट वर्ड, इस वीडियो का लास्ट वर्ड। क्लियर? एक बार जल्दी से इनकी रिवीजन कर लेते हैं। हम्बग जिसका मतलब होता है धोखेबाज या धोखा, और हमने इसको याद कैसे किया है? हमारे बगल से, और हमारे बगल में बहुत धोखेबाज रहते हैं। क्लियर? फिर था हमने देखा बिगाइल, बिगाइल जिसका मतलब होता है धोखा देना यानी ठगना, इसको हमने याद किया बगल से, और एग्जाम्पल के थ्रू हमने इसको कैसे किया, बगल में रहने वालों से सावधान रहो क्योंकि भैया सारे ठग बैठे हैं। फिर हमने देखा अपराइट, अपराइट का मतलब होता है ईमानदार, और हमने इसको कैसे किया, आप राइट, आप राइट हो मतलब ईमानदार हो। क्लियर हुआ? फिर हमने देखा हैरेंग, हैरेंग का मतलब होता है उग्र भाषण, और इसको हमने याद किया हरा रंग, और इसको याद कैसे किया एग्जाम्पल के थ्रू, हरा रंग की साड़ी पहनकर सोनिया गांधी उग्र भाषण दे रही हैं। फिर से यहाँ पर बता दूं, इसका किसी भी पार्टी से कोई भी ताल्लुक नहीं है। ओके, फिर हमने देखा पैंट, पैंट का मतलब होता है तीव्र इच्छा होना, हाँफना, और हमने इसको पैंट से ही याद किया। आजकल सभी लोगों की इच्छा क्या हो रही है, मतलब आजकल पैंट पहनने की इच्छा या तीव्र इच्छा हो रही है सभी लोगों की। अरे फिर अटक रहा है क्या? क्लियर? तो ये तो थे आज के पांच वर्ड्स, पांच वर्ड्स थे ये। अगर आपको ये समझ में आया हो, अगर ये वीडियो समझ में आई हो, पसंद आई हो, ये सारी चीज़ें याद हो गई हो, तो क्या करना है भैया, लाइक करना है। क्या करना है? लाइक करना है। किसको? वीडियो को। और चैनल को क्या करोगे? देखो चैनल को अगर पसंद आ गया है तो क्या करोगे, सब्सक्राइब करोगे। और दो ही काम कर, मतलब इन दोनों चीज़ों के ऊपर, चैनल के ऊपर भी और वीडियो के ऊपर, दोनों के ऊपर एक काम और जरूर कर सकते हो, वो क्या है, वो शेयर करना। ओके, अब अगर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ चाहिए, ये जितने भी वर्ड्स कराए हैं, तो टेलीग्राम का लिंक दिया है मैंने, कहाँ पर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख लीजिए, वहाँ पर आप लोगों के ज्वाइन करिए और आपको वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी। फेसबुक का भी लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। क्लियर? तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you.